काफी टाइम से ये मूवी मैं देखना चाह रहा था क्योंकि इसकी जो फर्स्ट मूवी थी मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई थी। तो आज की इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं डेथ ऑन नील मूवी के बारे में। मतलब नील जो नदी है, नाइल जो नदी है, उसके ऊपर जो murder हो जाता है उसके एक murder mystery के ऊपर आधारित एक मूवी है। आ, इसकी जो फर्स्ट मूवी थी, जो इसके अंदर जो एक करेक्टर है पायरो, जो एक जासूस होता है, इसकी एक पहले एक मूवी आई थी डेथ ऑन ओरिएंट एक्सप्रेस, वो मुझे बहुत पसंद आई थी, इसलिए इंटरेस्ट जगह कि यार ये वाली मूवी तो मुझे देखनी ही देखनी है। तो कहानी की बात करते हैं, एक बोट, बोट के ऊपर कुछ लोग, और वो लोग कैसे पहुंचे उसके लिए तो मूवी देख लेना, और क्योंकि बोट के ऊपर ही सारा कुछ तालमाल झोलमाल सब कुछ वहीं पर आपको मिलेगा। तो बोट काफ़ी ज़्यादा सुंदर है, बोट पर लोग भी काफ़ी ज़्यादा सुंदर है, लोकेशन भी काफ़ी ज़्यादा सुंदर है। तो यहाँ पर जब ये लोग होते हैं तो इन लोगों में से एक की मौत हो जाती है, और खुशकिस्मती से वहां पर एक जासूस भी होता है जिसका नाम मैंने आप लोगों को बताया क्या, पायरो। तो यहाँ पर पायरो को काम मिल जाता है, मतलब लगे हाथ देख रहे हो घूमते घूमते काम मिल रहा है, लोगों को कह रहे हैं कि बेरोजगारी बढ़ रही है, यहाँ पर काम मिल रहा है, मतलब बोट पे घूमते घूमते। तो पायरो को यहाँ पर काम मिलता है कि भैया जिसने murder किया है उसको ढूंढ के निकालो। तो अब एक जो चीज मैं अपनी बड़ाई नहीं करना चाहता, बट यार क्या करूं, इतनी सारी मूवीज देख रही हैं, या फिर कहूं कि कहीं ना कहीं मेरा दिमाग ज्यादा तेज चलने तो नहीं लग गया। जब ये murder होता है तो मुझे पता चल जाता है कि murder किसने किया। मैंने कोई आगे मूवी निकाली नहीं कि सोचो कि मैंने स्किप करके आगे जाकर फिर वापस बैक आ गया और मैंने बताने लगा कि मूवी में murder किसने किया है। तो जो murderer है वो तो देखो यार अपन ने पता लगा लिया था, ऐसे ही नहीं तुक्का भी नहीं, विद एक्सप्लेनेशन कि भैया क्या रीजन है, क्यों मारा, इसको क्या चाहिए, इससे क्या फायदा होगा। अब अगर आप मूवी को जरा ध्यान से देखेंगे और नोटिस करेंगे यार इस इंसान का मरना किसके लिए ज्यादा फायदेमंद है, डेफिनेटली आप लोग murder का आसानी से पता कर सकते हो। क्योंकि मैंने काफी सारी चीजों को टटोला और उन लोगों का पहचान, यार अगर इसने मारा होगा तो इससे इसको क्या फायदा, हाँ ये थोड़ा इसका जो फायदा है वो कम है एज कंपेयर टू दूसरे इंसान से। तो ऐसे सोच रहे हो कितना मैंने दिमाग लगा, मैं पायरो से भी इंटेलिजेंट हो गया। पायरो को तो बाद में पता चला होगा, मुझे तो पहले ही पता चल गया था कि भैया किसने मारा है। तो ये थोड़ा सा मैं कहूँगा कि नेगेटिव पॉइंट मुझे इस मूवी में ये लगा कि इसके अंदर कैरेक्टर डेवलपमेंट मुझे इतनी अच्छी नहीं लगी। हाँ ये पता कर रहा ना, ये इसलिए क्योंकि इसमें आप ध्यान से नोटिस करेंगे तो काफी सारे सीन आपको नजर आएंगे, वो इशारा कर रहे होंगे कि किसने मारा है। थोड़ा बहुत और दिमाग लगाएंगे तो आप एक्सप्लेनेशन भी पता कर पाएंगे कि हाँ क्यों मारा गया है। और अगर आप पता भी नहीं कर पाते हो कि murderer कौन है, बट जब ये मूवी आपको खुद बताती है कि भैया हाँ इसने murder किया है, तो आपको इतनी हैरानी भी नहीं होती। जो मुझे बहुत बड़ा एक नेगेटिव पॉइंट इस मूवी का लगता है कि सस्पेंस ये मूवी क्रिएट नहीं कर पाती है। डेथ ऑन ओरिएंट एक्सप्रेस जो मूवी थी मुझे इतनी पसंद आई थी कि इस उस मूवी के कारण इसको मैं देखना चाह रहा था। वो उम्मीदों पर ये मूवी खरी नहीं उतरी है, शायद मैंने इसे ज्यादा उम्मीदें लगा ली थी। अगर आप लोगों ने मूवी पहले वाली नहीं देखी तो शायद ये मूवी आपको और ज्यादा पसंद आ सकती है एज कंपेयर टू मुझसे। मुझसे मैं अपने से बात कर रहा हूँ। अगर आपने वो पहले वाली मूवी देख रखी है तो शायद ये आपको कम पसंद आएगी, तो मुझे कम पसंद आई है।
मूवी के अंदर कोई भी एडल्ट सीन नहीं है, थोड़ा बहुत ये ये है शायद शायद हो सकता है। आ, कोई भी एडल्ट लैंग्वेज इसके अंदर यूज नहीं की गई है, कोई भी खून खराबा इसके अंदर, मतलब वो है खून खराबा लेकिन कोई भयानक तरीके से इसके अंदर नहीं दिखाया गया है। और मूवी का जो स्क्रीन प्ले है, जो लोकेशन है, वो तो भाई बहुत ही ज्यादा सुंदर है। आप उनका मेकअप, आप उनके ड्रेस, भाई इतना जबरदस्त, वो देख कर ही मतलब यार यही दिखा दो, हम कहानी तो बाद में इमेजिन ही कर लेंगे, मतलब यही देख कर हम काम चला लेंगे। वो वो काफी ज्यादा अच्छा लगा मुझे। और देखो इस मूवी का कोई कनेक्शन नहीं है अपनी पिछली वाली मूवी से। कहीं सोचो कि यार क्या पिछली वाली मूवी देखनी पड़ेगी इस मूवी को समझने के लिए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। वो उसमें अलग स्टोरी थी, इस मूवी के अंदर अलग ही स्टोरी है, ये आपको आसानी से समझ आ जाएगी। मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूंगा फाइव आउट ऑफ टेन। अगर आप लोगों ने मूवी देखी है तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को कैसी लगी। हिंदी डब में आपको मिल जाएगी, डिज्नी पर आप जाकर इसको देख सकते हैं, डिज्नी के ओटीटी प्लेटफॉर्म पर आपको ये मिल जाएगी। तो जिन्होंने नहीं देखी तो वन टाइम आप इसको कंसिडर कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।